हेलो दोस्तो मैं हूँ विशेक और जी टी यू डेली टेक के इस नए एक्साइटिंग एपिसोड में मैं आपका स्वागित करता हूँ यहाँ पे हम बताते हैं आपको ताजा टेक की खबरे और जवाब देते हैं आप लोगों की टेक की कोईरीस का अब आज मैं एक नए डेवाइस से निउस पढ़के आपको बता रहा हूँ और यह है सामसंग का टाब S7 प्लस बहुत ही अमेजिंग प्रीमियम टाबलेट है थोड़ा महंगा ज़रूर है लेकिन बिलकुल वैली फा मनी है और मेरे असाब से अगर मुझे नेक्स टाबलेट ल वीडियो माने चैनल पर आचुका है अब जाके देख लेना चलिए बात करते हैं सामसंग की पहली ख़बर से और यह है सामसंग Z Fold 2 के बारे में एक प्रीमियम लेवल का एक ऐसा फोन जो की हर कोई लेना चाहे लेकिन ले नहीं पाए इतना महंगा क्योंकि तकरीवन एक बात करते हैं सामसंग की अगली ख़बर के बारे में सामसंग M51 जो है आने वाला है उसकी लांच डेट आ गई है 10 सेप्टेंबर को यह फोन लांच होने वाला है अमजन एक्स्क्लूजिव रहेगा 7000 एमेच की बैटरी है स्नाप्रेगन 730 जी है 6.7 इंच का डिस्पले है फोड़ा सा अपना प्राइस एग्रेसिव रखे इस फोन के साथ तो देखते हैं क्या होता है लेकिन मुझे लगता है कि इसकी प्राइस 28 से कम तो होने से रही बाकी पतर से जाएगा हमें अब बात करते हैं अगली ख़बर वो है आईफोन 12 के बारे में आईफोन 12 का एक ली भी हो सकता है और इसमें आपको जो नॉच है वो आलमुस्ट उतने साइस की ही मिल जाएगी बस डिस्पले थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और नॉच का साइस बहुत ही थलका सा छोटा होगा अदर्वाइस नॉच उतनी ही बड़ी मिलेगी जो कि आईफोन के अंदर अभी बैटरी, फाफ चारजिंग और साथ इसाथ एक अमलेट डिस्पले की वज़े से लोग इस के अपर जाएंगे तो रिल्मी 7 प्रो के यही हाइलाइट्स रहेंगे प्रोसेसर अगें पुराना ही रहेगा 20,000 के अंदर भी लोग लेने को तयार नहीं है रिल्मी 7 प्रो को क्या थोड़ी सी जादा कर दी गई है, वो 900 MHz पे है, पहले वो तकरीव ने 8500 MHz पे था, तो ऐसे में हलका सा फरक करते हैं और यह नए प्रोसेसर का नाम दे देते हैं, अगले ख़बर आ रहे हैं OnePlus की तरफ से OnePlus के दो ऐसे फोन हैं जो की आने वाले हैं, शूपर अफोरड़िबल केटिगरी में और इनका नाम है Billy2T and Billy2, तो मुकुल शर्मा जी ने बताया है कि Billy2 and Billy2T ये दोनों फोन जो हैं आने वाले हैं और ये जो है OnePlus के फोन होंगे, ऐसा उन्होंने खोद कात के निकाला है, कहीं कोड में, कैमरा के API के अंदर उन्होंने देखा है, तो देखते हैं क् ये नॉच वगएरा नहीं है, ये basically display ही बना रहता है camera, जब अब camera launch करते हैं तब वो camera बन जाता है, यानि कि वहां के pixel हो जाते है transparent और वहां पर आपको camera दिखने रहता है, जब camera बंद करते हैं, तो वहां पे normal pixel आ जाते है, अईसे रहता है कि ये normal display है, तो काफी कम feel होता है camera उस case में और यह नए innovation वाले phone बहुत जल्दी आएंगे इंडिया में 2021 के अंदर लेकिन अगर इसकी price देखें चाइना में सिर्फ तक्रीबन 21,000 रुपे का यह phone मिल रहा है चाइना में सोचो कितना बढ़िया है चाइना की pricing अगर इंडिया में यह आएगा तो वैसे तो आएग और जो वहाँ पे नहीं बिखता है वो यहाँ आता है अगर आप इस बात पर एगरी करते हैं तो वीडियो को लाइक जुरू कीज़े चैनल सिस्क्राइब कीज़े इस तरह के और वीडियो के लिए जैहिन वंदे मातरम बबाई टेक केर